क्वेरी जनरेट हुई थी पेशेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कि सर्दियों में वैरीकोसील पेन क्यों ज़्यादा देता है या वैरीकोसील की वजह से पेन ज़्यादा क्यों होता है सर्दियों में। उसके पीछे ना रीज़न सिर्फ एक ही मानूंगा, क्योंकि रीज़न जो होता है उसके पीछे यही होता है कि हमारी स्क्रॉटम का एक ना फिनोमेना होता है कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन। अगर आप देखोगे ना वो कभी ऊपर की तरफ जाता है, कभी रिलैक्स हो जाता है, कभी फिर ऊपर बॉडी की तरफ लगता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्शन रिलीज़। अब जब कॉन्ट्रैक्शन की सर्दियों में क्या होता है, ठंड होती है और ठंड में क्या करता है हमारा स्क्रॉटम कॉन्ट्रैक्टेड हो जाता है। कॉन्ट्रैक्टेड होने की वजह से क्या रीज़न आता है कि जो भी वेन पहले इन्फ्लेम थी, मतलब जो भी इन्फ्लेमेशन थी, जो भी सूजन थी स्क्रॉटम में, उसकी वजह से वो पेन जनरेट करना चालू कर देता है, क्योंकि उसके पास स्पेस नहीं मिलता। अगर मान के चलो किसी का हाथ में दर्द हो रहा है और मैं उसको पकड़ के बैठ जाऊँ तो दर्द बढ़ेगा ना, रिलैक्स तो होगा नहीं। सेम कंडीशन वैसे ही है कि मतलब मान के चलो आपकी कोई उंगली सूजी हुई है और मैंने उसको दबा लिया हो इस तरीके से, और उसकी वजह से क्या हुआ, पेन और ज़्यादा एग्रावेट हो गया, जिसकी वजह से आपको पेन ज़्यादा मिलता है। देन उसके बाद क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन सर्दियों में क्यों ज़्यादा मिलती है? वो इसलिए मिलती है क्योंकि हमारे स्क्रॉटम का टेम्परेचर रहता है 35 डिग्री सेल्सियस, उसको मेंटेन करना होता है। उसने मेंटेन कैसे करना होता है, उसको बॉडी से गर्माहट चाहिए होती है, इसलिए वो अपने आप को कॉन्ट्रैक्टेड कर लेता है, अपनी बॉडी के साथ लगा लेता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि वो टाइट हो जाता है। अगर स्क्रॉटम की अगर देखें किस तरीके से वर्क करता है, उसका काम होता है रिलैक्स, वो इसलिए क्योंकि वो ठंडी हवा ले सके और कॉन्ट्रैक्टेड वो ये बदन से गर्मी ले सके, ये रीज़न होता है उसका। अब सर्दियों में बाहर रहती है ठंड, जिसको टेम्परेचर मेंटेन करने की वजह से वो बॉडी से लगने की कोशिश करता है, जितना छोटा हो सके वो इतना कोशिश करता है, जिसकी वजह से वो आपको दर्द ज़्यादा बना देता है या दर्द में एग्रावेट कर देता है। उसके पीछे ये रीज़न होता है। अब क्या होता है, सर्दियों में ना मोस्ट ऑफ द टाइम हम क्या करते हैं, रिलैक्स मोड में ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि हमारी physical activity as compare to गर्मियों से थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि हम एक जगह बैठे रहते हैं, ठंड के मारे ठंड लगती नहीं है, तो हमारी मूवमेंट्स एज सच कम होती हैं सर्दियों में। मतलब कि अगर आप बैठे हुए हैं तो खाना भी इस तरीके से चल रहा है, क्योंकि इस टाइम पे एक और चीज़ भी आ जाती है, वो आ जाता है हमारा फूड का। हम डाइट किस तरीके से लेते हैं। डाइट में क्या होता है बेसिकली हम ज़्यादातर इस टाइम गोभी वोभी चालू हो जाती है, क्योंकि मार्केट में गोभी आ जाती है, मूली मीठी हो जाती है तो मूली मीठी मूली की वजह से हम वो भी खा लेते हैं, तो गैस्ट्रिक इश्यूज़ ज़्यादा होते हैं। इस टाइम पे अगर हम देखें ना तो ज़्यादातर गैस्ट्रिक इशू के पेशेंट ज़्यादा बनेंगे, और जब भी गैस्ट्रिक इश्यूज़ क्रिएट होंगे या जब भी आपको थोड़ा बहुत भी कॉन्स्टिपेशन फील होगा तो वो पेन एग्रावेट कर देता है। एक और रीज़न मिलता है सर्दियों में पेन बढ़ाने का। अब ये तो हो गए रीजंस कि आपकी मूवमेंट कम होना या आपके स्क्रॉटम का कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, और थर्ड होता है आपकी डाइट। अब इसको नलीफाई करें, मतलब उसको कैसे ठीक करें हम, ठीक है। नॉर्मल सी बात है, हम उसको आराम से ठीक भी कर सकते हैं। नॉर्मल है, आपने सिट्स बाथ सुना होगा नाम, नहीं सुना तो मैं आपको फिगर दिखा देता हूँ, उसकी इमेज दिखा देता हूँ। सिट्स बाथ होता कैसे है। सिट्स बाथ होता है, आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा, ये पोजीशन होती है सिट्स बाथ की। अब सिट्स बाथ में करना क्या होता है, थोड़ा सा ल्यूक वार्म वाटर लेना है और उसको थोड़ा सा आपने सिट्स बाथ के पोस्चर में बैठ के उसको रिलैक्स करना है। उससे क्या होगा, हल्की से वो गर्माहट ले लेगा, रिलैक्स हो जाएगा स्क्रोटम, जिसकी वजह से आपका पेन जो है वो भी थोड़ा कम हो जाएगा। कुछ लोग बड़े बुजुर्ग होते हैं जो गाँव गाँव में भी बताते हैं कि टेसू के फूल और नमक डाल के पानी में डाल के बैठ जाओ, आपकी वैरीकोसील ठीक हो जाएगी। ऐसा नहीं होता, टेसू के फूल से फ़र्क ही नहीं पड़ता कुछ भी, पलाश के फूल डालो या टेसू के फूल डालो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। गर्म पानी आपको ज़रूर आराम दे देता है और गर्म पानी की वजह से क्या होता है, थोड़ी सी स्क्रॉटम में लटकन ज़रूर आती है, बट आपको पेन से थोड़ा रिलीफ दे देती है। और दो चार एक्सरसाइज मैं पहले भी बता चुका हूँ दर्द को कैसे कम करना है, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नीचे वाली जो डिस्क्रिप्शन आएगी उसमें मिल जाएगा। और इसके रिगार्डिंग, वैरीकोसील के रिगार्डिंग अगर आपको कुछ भी माइंड में लगता है ना कि ये चीज़ होती है, ये चीज़ होती है, तो आप बेचिंतित होकर मेरे को कमेंट सेक्शन पे भी लिख सकते हैं। और अगर आपको नहीं भी लिखना है, आपको लगता है कि मेरी आईडी, मेरी आइडेंटिटी हमेशा हाइड रहे, तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे अपनी रिपोर्ट्स को भी शेयर कर सकते हैं और उसका सॉल्यूशन भी ले सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आपको सिम्टम्स भी आ रहे हैं, कुछ ऐसा लगता भी है कि ये सिर्फ सिम्टोमेटिक है, तो भी परेशान मत हो। तब क्या करो आप, आप नीचे दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और मेरी टीम से बात कर सकते हैं, जिससे आपको एक आंसर मिल जाएगा कि ये दिक्कत क्यों हो रही थी और इसका इलाज क्या है, इसको कैसे सॉर्ट आउट किया जाए। और इसके साथ साथ अगर आपको कुछ समझ आया हो कि सर्दियों में दर्द क्यों बढ़ता है वैरीकोसील में, तो please like share bell icon दबा दीजिएगा। और इसी के साथ thank you and thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।